देखिए फ्रेंड्स, Herbal mehndi लगाने से पहले बालों का कलर देखिए, जड़ें कितनी ज़्यादा सफ़ेद हैं और इस डाई का इस्तेमाल करने के बाद आप बालों का कलर देख सकते हो।
हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? आई होप आप सब लोग खुश होंगे। तो इस Herbal mehndi को कैसे बनाएंगे, कैसे लगाएंगे, इसके बारे में बात कर लेते हैं हम अपनी वीडियो में।
मेहंदी का घोल तैयार करने के लिए मैं एक पतीली में दो गिलास पानी लूँगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी सात से आठ सूखे आंवले, एक चम्मच चाय पत्ती, छः से सात लौंग और एक चम्मच मेथी दाना। इनको बहुत अच्छे तरीके से उबालना है। जब आपको लगे कि इन सब चीज़ों ने अपने गुण इस पानी में छोड़ दिए हैं, गैस को बंद कर देना है और ठंडा होने के बाद हम इसको छान लेंगे। ठीक है, अब हम मेहंदी का घोल तैयार करते हैं। मेहंदी का घोल तैयार करने के लिए हमने एक लोहे की कढ़ाई लेनी है। उसमें आपने जितनी मेहंदी लगानी है आप अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग मेहंदी ऐड कर लीजिए। ठीक है, अब ये जो हमने पानी तैयार किया है इससे हम अपने इस मेहंदी के घोल को तैयार कर लेंगे। देखिए मैंने भी मेहंदी का घोल तैयार कर लिया है। अब मैं इसको पूरी रात ऐसे ढककर छोड़ दूंगी, मॉर्निंग में लगाएंगे। ठीक है, दूसरे दिन जब हम सुबह अपनी मेहंदी को देखेंगे तो मेहंदी का ऐसा कलर हो गया है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से मिक्स करके अपने पूरे बालों में लगा लूँगी। मेहंदी आपने साफ बालों में लगानी है। जब आप मेहंदी लगाओ तो इस बात का आपने ख्याल रखना है, बाल बिल्कुल साफ होने चाहिए, बालों में किसी भी तरह का कोई तेल नहीं होना चाहिए, या वैसे भी गंदे ना हो, डस्ट मिट्टी भी आ सकती है बालों में। बाल बिल्कुल साफ हो, उसके बाद आप इस मेहंदी को लगा लीजिए। इस मेहंदी के इस्तेमाल से आपके बाल स्ट्रॉन्ग होंगे, मजबूत बनेंगे। आपने मेहंदी को तीन घंटे तो रखना ही रखना है, लेकिन अगर आप ज़्यादा रख सकते हो तो तो बहुत ही अच्छी बात है। देखिए मैंने मेहंदी को अपने पूरे बालों में अच्छे तरीके से लगा लिया है। अब मैं आपको मिलती हूँ मेहंदी को वॉश करने के बाद। मैं मेहंदी को सादे पानी से वॉश करूँगी, मैं शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करूँगी। अगर मैंने शैम्पू का इस्तेमाल कर लिया तो जब मैं इंडिगो लगाऊंगी तो इंडिगो अपना कलर नहीं देगा, क्योंकि इंडिगो मेहंदी के साथ मिलकर ही अपना कलर देता है। मेहंदी का घोल तैयार करने के लिए जो हमने पानी तैयार किया था, पानी को छान के हमने उससे मेहंदी घोल ली थी। जो बच गया था उसको फेंका नहीं था, उसमें पानी डालकर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था, क्योंकि उसमें हमने जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए थे उसमें कुछ ना कुछ गुण अभी भी बाकी रहते हैं, इसलिए मैं इसका दोबारा यूज़ करूँगी अपना इंडिगो का घोल तैयार करने के लिए। इंडिगो के मैं ले रही हूँ पाँच चम्मच, आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग लीजिए।
मैंने इस पानी को गर्म करके छान लिया था। अब इससे मैं अपने इंडिगो का घोल तैयार करूँगी। देखिए मेरा इंडिगो का घोल तैयार हो गया है। इसको मैं पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ढककर छोड़ दूँगी। उसके बाद मैं इसको लगाऊँगी। देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब मैं इंडिगो को अपने बालों में लगाऊँगी। जब आपने इंडिगो लगानी है तभी आपने इंडिगो का घोल तैयार करना है। सिर्फ आपने इंडिगो का घोल पंद्रह मिनट ही तैयार करके रखना है, उससे ज़्यादा तैयार करके नहीं रखना। जब इंडिगो का घोल तैयार किए पंद्रह मिनट हो जाएंगे, उसके बाद आपने इसको अपने बालों में अप्लाई कर लेना है। फ्रेंड्स, मैं एक एक चीज़ डिटेल से बता रही हूँ क्योंकि लोग बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं। वो बोलते हैं कि हम इंडिगो लगाते हैं, कभी बोलते हैं कि कलर नहीं आता। अगर कलर आ भी जाता है लेकिन जब शैम्पू करो तो वो कलर उतर जाता है। ऐसा नहीं होता। आप पूरे ध्यान से वीडियो को देखिए, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ उसी तरीके से लगाइए, आपका कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। एक क्वेश्चन और आता है कि इंडिगो को उसी दिन लगाएं या एक दिन छोड़ के लगाएं, वो आपकी अपनी मर्जी है। अगर आपके अंदर इतनी शक्ति है कि आप एक बार मेहंदी लगा के इंडिगो लगा सकते हो तो आप उसी दिन लगा लीजिए, सेम डे लगा लीजिए। बट अगर आपको ये लगता है कि इतना झंझट हमारे बस का नहीं है, एक बार में तो नहीं कर पाएंगे, तो आप इसको एक दिन छोड़ के लगा सकते हो। बस बालों को शैम्पू नहीं करना, बिना शैम्पू किए हुए बालों में आपने इंडिगो लगानी है, तभी आपको इसका कलर मिलेगा। कई लोगों का क्वेश्चन होता है कि इंडिगो कितने दिन चलती है। मेरी तो पंद्रह से बीस दिन आराम से चल जाती है। देखिए रूट्स ही नहीं आती हैं। बाकी जहाँ एक बार इंडिगो लग गई वहाँ के बाल तो कभी सफ़ेद होते ही नहीं है, कलर उतरता ही नहीं है, वहाँ के बालों का कालापन जाता ही नहीं है। देख सकते हो आप। इंडिगो आप चाहे सेम डे लगाएं या नेक्स्ट डे लगाएं, कोई दिक्कत नहीं आती उससे, ठीक है। और उसके बाद आपने क्या करना है, जब आप इंडिगो को वॉश करोगे उसके बाद आपने तब भी शैम्पू नहीं करना। इंडिगो लगाने के एक दिन के बाद आपने अपने बालों को ऑयलिंग करनी है, उसके बाद शैम्पू करना है। थोड़ा सा एक्स्ट्रा इंडिगो निकलता है, बिल्कुल मत सोचना कि आपकी इंडिगो फिर से निकल गई। जो एक्स्ट्रा होती है, जो हमारी स्किन के ऊपर लगी होती है, जो बालों के ऊपर एक्स्ट्रा लगी होती है, सिर्फ वो ही निकलती है। बाकी जो इंडिगो एक बार आपके बालों में लग गई, जहाँ के बाल आपके काले हो गए, वहाँ के बाल दोबारा सफ़ेद नहीं होते, सिर्फ रूट्स ही सफ़ेद आती हैं क्योंकि वो नहीं आती हैं। देखिए इंडिगो को मैंने अपने पूरे बालों में लगा लिया है। इसको मैं डेढ़ से दो घंटे ऐसे अपने बालों में लगा छोड़ दूँगी, उसके बाद मैं वॉश करूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट।
देखिए इंडिगो को वॉश करने के बाद मेरे बालों में कितना प्यारा कलर आया है। फ्रेंड्स, मैंने आपको इस वीडियो में हर चीज़ डिटेल से बताई है, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए, मैं आपको उसका आंसर ज़रूर दूंगी। तो आप भी इस Herbal mehndi को बनाएं, इसको लगाएं, इसके बेनिफिट उठाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।